देश में बेरोजगारी बढ़ रही है, रोजगार के नाम पर सरकार जनता को लॉलीपॉप बांट रही है। देश विदेश की सारी संस्थाएँ भारत को चेता रही हैं कि देश में रोजगार की हालत बेहद खराब है। और तो और सरकार के खुद के एमपी जोर जोर से चिल्ला के कह रहे हैं कि रोजगार पर ध्यान दीजिए। जून के महीने में एक करोड़ तीस लाख नौकरियाँ जा चुकी हैं, लेकिन सरकार के कान पर जूं नहीं रेंग रही। नमस्कार, मेरा नाम है धारण, स्वागत है आपका National Dastak पर। सीएमआईई एक संस्थान है जो भारत की अर्थव्यवस्था पर नजर रखती है और हर महीने अपनी रिपोर्ट जारी करती है। कोरोना काल में अर्थव्यवस्था को मॉनिटर करने में इस संस्थान ने शानदार काम किया था। जुलाई में आई सीएमआई की रिपोर्ट बताती है कि जून के महीने में एक करोड़ तीस लाख लोगों को अपना रोजगार गंवाना पड़ा था और इसका सबसे ज्यादा असर हुआ ग्रामीण इलाकों पर। मॉनसून में हुई देरी के कारण ग्रामीण इलाकों में महज 40 लाख लोगों को बुआई के दौरान रोजगार मिला, जो कि 2020-21 के मुकाबले बेहद कम है। जिनकी जमीन है, जो जमींदार हैं, वे लोग कौन हैं? वे सवर्ण हैं। उन लोगों को इस डेटा से फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है उन लोगों को जो इनके खेत जोतते हैं, जो इनके खेतों में पानी लगाते हैं, जो इनके जानवर रखाते हैं। इनकी जमीन आज नहीं तो कल अनाज उगाएगी ही। बहुजन समाज को यह सवाल करना चाहिए कि अगर मेहनत आपकी, खून पसीना आपका, तब भी बेरोजगार आप ही क्यों हैं? पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन ये कह रहे हैं कि भारत अच्छे रोजगार के अवसर नहीं बना रहा है। ये वही रघुराम राजन हैं जिन्होंने MODI सरकार की वित्तीय नीतियों की आलोचना की थी। नतीजा ये हुआ कि उन्हें आरबीआई के गवर्नर के पद से हटा दिया गया। रघुराम राजन कहते हैं कि सरकार अग्निवीर स्कीम के चलते महज चार साल के लिए नौकरी देगी और जो भी लोग इस भर्ती प्रक्रिया में भर्ती पाएँगे उसके 75% लोग अगले चार साल बाद दोबारा जॉब मार्केट में लौट आएँगे। यानी अगले चार साल बाद आज से ज्यादा बेरोजगारी होगी और आज से ज्यादा जॉब ढूंढ रहे युवा होंगे। क्या यह स्थिति बेहतर है? यह आपको सवाल करना है और सवाल सरकार से करना है। सरकार को यह समझना चाहिए कि जब आप नीतियाँ बनाएँ तो उसका भविष्य भी सोच कर बनाएँ। BJP सरकार के अपने एमपी वरुण गांधी सीएमआई का डेटा ही ट्वीट करते हुए कहते हैं कि देश में रोजगार की हालत खराब है, सरकार को उस पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन वरुण गांधी की पहले ही कब सुनी जाती थी जो आज सुनी जाएगी? यही वरुण गांधी अगर हिंदू, मुस्लिम और मंदिर मस्जिद की बात करने लगे तो यही वरुण गांधी परम प्रिय नेता हो जाएंगे। लोगों की नौकरी जाने से महज उस एक परिवार पर असर नहीं पड़ता, उससे जुड़े पांच और असंगठित क्षेत्र के परिवारों और लोगों पर असर पड़ता है। फर्ज कीजिए कि एक इंजीनियर है जिसकी नौकरी जा चुकी है, तो वो खुद से जुड़े और लोगों की भी सैलरी नहीं दे पाएगा, जैसे उनका दूध वाला, काम वाली, इन सब की आर्थिक स्थिति भी संकट में आ जाएगी। MODI साहब खुद को बहुजनों का मसीहा बताने लगे हैं, बहुजनों की बात करने लगे हैं, तो उनसे पूछिए कि असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले बहुजन समाज के बारे में वे क्यों कुछ नहीं बोलते, क्यों उनके रोजगार की बात नहीं करते और क्यों उनकी नीतियां ऐसी हैं कि रोजगार इस देश में घट रहे हैं। इसीलिए बहुजन समाज को सरकार में हिस्सेदारी छीनने की जरूरत पड़े तो वो भी करिए। इस वीडियो के बारे में आपके जो भी विचार हों हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहिए National Dastak. धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।